बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों एक बार फिर आपके अपने YouTube channel house of tech में। और दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे दो प्रमुख एवर रेडी सेलों के बारे में और जानेंगे इन दोनों के बीच का अंतर और कार्य प्रणाली के बारे में। पूरी जानकारी के लिए video को पूरा ज़रूर देखें। तो चित्र में आप देख सकते हैं ये है हमारा पहला प्रकार जो कि एवर रेडी सेल का पहला प्रकार है जो आप सभी ने ज़रूर देखा होगा। इस सेल को हम zinc carbon battery के नाम से जानते हैं। इसके साइज को डबल ए नाम से जाना जाता है। वहीं अगर इसके टाइप की बात की जाए तो इस सेल को आर सिक्स टाइप नाम से जाना जाता है। zinc carbon battery की क्षमता 1.5 वोल्ट की होती है। zinc carbon cell का उपयोग मुख्यतः हम रिमोट, फ्लैश लाइट, दीवार घड़ी या बच्चों के खिलौनों में प्रयोग करते हैं। वहीं अगर इसके आंतरिक मैकेनिज्म की बात की जाए तो वो कुछ इस प्रकार से होता है। एक जिंक का कंटेनर होता है, इसके अंदर पेपर कवर लगा हुआ होता है और एन एच फोर सी एल का बोर्ड इसके साथ सॉक्ड होता है और इसके अंदर कार्बन एंड मैंगनीज डाइऑक्साइड का घोल भरा हुआ होता है। टॉप में एक कॉपर कैप लगी होती है और बीचों बीच इसमें एक कार्बन की रॉड लगी होती है। सामान्यतः कार्बन zinc battery का उपयोग 24 महीने के अंदर अगर आप करते हैं तो इसकी बेहतर परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलती है। चलिए अब बात करते हैं हमारे दूसरे नंबर के सेल, जिसे हम alkaline cell के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार का हमारा दूसरे नंबर का सेल होता है जिसे हम alkaline cell के नाम से जानते हैं। अगर इस सेल के साइज की बात की जाए तो इस सेल के साइज को डबल ए नाम से जाना जाता है। वहीं अगर इसके टाइप की बात की जाए तो इसको एल आर सिक्स टाइप से जाना जाता है और इसके अगर क्षमता की बात की जाए तो यह 1.5 वोल्ट का होता है। वहीं अगर इसके उपयोगों की बात की जाए तो इसका उपयोग कैमरा, वायरलेस माउस और मेडिकल उपकरणों में मुख्यतः किया जाता है। अब इसके मैकेनिज्म की बात करते हैं। आप देख सकते हैं इसके टॉप में पॉजिटिव टर्मिनल होता है और बॉटम में नेगेटिव टर्मिनल होता है। इसके ऊपर प्रोटेक्टिव कैप लगी हुई होती है, उसके ऊपर प्रेशर एक्सपांशन सील लगा हुआ होता हो जो प्रेशर को मेंटेन करता है और इसके बाहरी ओर एक आउटर केसिंग होती है और मैग्नीज ऑक्साइड कैथोड लगा हुआ होता है, ब्लैक कलर का होता है। एक आयन कंडक्टिंग सेपरेटर होता है जो आयन को सेपरेट करता है और जिंक का एनोड लगा हुआ होता है। ठीक ऊपर उसके करंट पिकअप आपको दिखाया जाता है। तो दोस्तों अब आप जान गए होंगे कि आखिर zinc carbon cell और alkaline cell में क्या अंतर होता है। video अगर पसंद आया हो तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.